So hello everyone, welcome back to the channel. Guys, मैंने यहाँ पर banknifty का एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी को फाइंड आउट किया है। इसके पीछे कौन सा लॉजिक है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर होने वाली है। पहले हम अपने पोजीशन बुक को देख लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मूविंग एवरेज के आसपास मैं अपना पोजीशन एग्जिट करने वाला हूँ। यहाँ पर हमने 33,100 पी का सिर्फ एक लॉट यहाँ पर बाई किया है और जिसमें अराउंड हमें 800 प्लस का प्रॉफिट हो रहा है। तो जैसे ही यह मूविंग एवरेज को टच करेगा हम यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक करने के बारे में सोच रहे हैं और यह मूविंग एवरेज को अप्रॉक्स टच कर ही दिया। सो गाइस, हम यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तो गाइस, यहाँ पर हमें 860 के अराउंड प्रॉफिट हुआ है, 860 रुपीज़ के प्रॉफिट हुआ है। यहाँ पर पोजीशन बुक पर वह जाके देखते हैं तो 860 रुपीज़ का हमें प्रॉफिट हुआ है। और हम चलते हैं banknifty के चार्ट पर और इसके पीछे क्या लॉजिक लॉजिक है, ये सारी चीज़ें देखते हैं। तो गाइस, यहाँ पर 5 मिनट का banknifty का चार्ट ओपन है और यहाँ देखिए इस बिग रेड कैंडल को, यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग हुआ, इसके बाद ये उसका रेजिस्टेंस और ये इसका सपोर्ट पॉइंट है। और ये कैंडल देखिए, इसमें हैवी रिजेक्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो 1 मिनट के चार्ट पर चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर से कंटिन्यूसली अप साइड का मूवमेंट हुआ। इसके बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं, ड्रॉ करके बताता हूँ। यहाँ पर मुझे अप साइड का मूवमेंट दिखा, फिर डाउन साइड आया, फिर अप साइड आया। तो यहाँ पर एक एम पैटर्न दिखाई दे रहा है। तो जैसे ही रेड कैंडल बना, इसके नीचे जो नेक्स्ट बिग कैंडल बना है, यहाँ पर हमने अपना पोजीशन ऑर्डर किया और पोजीशन एग्जीक्यूट किया और हमारा जो टारगेट था वह इस एम पैटर्न के नेक लाइन तक का था यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर अपना टारगेट बुक कर लिया। और गाइस, यहाँ तक वैसे हमारा जो टारगेट था वह है इस स्विंग लो के पॉइंट तक रहना चाहिए था। बाकी अपना रिस्क रिवार्ड देखते हुए मैंने वन रेशियो का वन का यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया और यहाँ पर हमारा जो स्विंग, इस स्विंग के ऊपर हमारा एसएल था और यहाँ पर हमने अपना प्रॉफिट बुक किया। तो वन रेशियो वन का हमें टारगेट अचीव हो गया है। सो गाइस, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए। और ऐसे ही वीडियो के लिए, ऐसे ही जानकारी के लिए इस चैनल के साथ बने बने रहिए और कमेंट करके बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। So thank you so much guys.